तो दोस्तों, इस video में हम लोग सीखेंगे कि कैसे आप किसी फ़ाइल को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। जी हाँ, मैं आपको बताऊंगा, जिसके लिए आपको सिंपल से क्या करना है, आपको चले जाना है अपने गूगल क्रोम पर और आपको गूगल क्रोम पर सर्च करना है I love P D F. ये पहली वाली लिंक पे क्लिक करना है और आपको चले जाना है सबसे ये जो I love P D F dot com website है इसके ऊपर। इस पर आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इंटरफेस कुछ इस तरीके से खुल के आएगा। अब आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे चले जाना है। नीचे आएंगे दोस्तों, आपको दो सेक्शन दिखेंगे, अनलॉक pdf और प्रोटेक्ट pdf. जहां से दोस्तों pdf में password लगता है तो आपको प्रोटेक्ट pdf वाले सेक्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने इंटरफेस कुछ इस तरीके का आएगा, जहां लिखा होगा सेलेक्ट pdf file. सबसे पहले दोस्तों मैं आपको दिखा देना चाहूँ वह फ़ाइल जिसको मुझे pdf से, मतलब जिस pdf file को मुझे प्रोटेक्ट करना है, तो मैं आपको ले चलता हूँ सबसे पहले अपनी गैलरी में। और यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे होंगे एक वी, एक pdf file है जिसका नाम है one two three dot P D F. इसको मैं ओपन करके आपको दिखाता हूँ तो आप देख पा रहे होंगे अभी फ़िलहाल इसमें किसी प्रकार का कोई password नहीं लगा हुआ है। ये देखिए, ये दो पेज की pdf है और ये किसी टाइप से pdf से प्रोटेक्ट, password से प्रोटेक्टेड नहीं है। अब मैं आपको ले चलता हूँ वापस वही I love pdf website पे और यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है उसी फाइल को जिसमें आपको लगाना है password. तो मैं यहाँ से सेलेक्ट pdf file पे क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ से फाइल सेक्शन पर जा कर के उस फाइल को सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये देखिए one two three dot P D F, इस फाइल को मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपके सामने इंटरफेस कुछ इस तरीके का आएगा। अब आपको क्लिक करना है, एक ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे ऊपर ये आ रहा है सेटिंग का। सेटिंग का जो आइकन है इस पर आपको बस क्लिक कर देना। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, set a password to protect your pdf file. यहाँ मैं password डाल देता हूँ, तो चलिए मैं यहाँ से एक password सेट कर लेता हूँ। ये दोस्तों मैंने एक password सेट कर लिया, आप इसको आई बटन पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। और दोस्तों password जो भी आपका मन करे लगा लेने के बाद बस आपको सिंपल से नीचे आकर के प्रोटेक्ट pdf पे क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोटेक्ट pdf पे क्लिक करेंगे दोस्तों थोड़ी सी प्रोसेस होगी और ये इस तरीके का सेगमेंट आएगा आपके डाउनलोड प्रोटेक्टेड pdf। अब देखिए दोस्तों, जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे आपके सामने एक आएगा, आपको इसको सेव कहाँ करना है। तो दोस्तों ये फाइल नेम जो है one two three slash protected dot P D F, इसको आपको कर लेना है डाउनलोड। जैसे आप डाउनलोड क्लिक करेंगे तो ये फाइल आपकी हो चुकी है डाउनलोड। अब मैं वापस अपनी गैलरी में जाता हूँ और गैलरी में आपको दिखाता हूँ कि जहाँ पर ये फाइल सेव हुई है क्या वो प्रोटेक्टेड हो चुकी है। तो गैलरी में जाने के बाद देखिए यहाँ पे एक फ़ाइल आ गई है जहाँ लिखा हुआ है one two three protected P D F. इस पर मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ दोस्तों तो देखिए इसको ओपन करने के बाद अब देखिए ये फाइल प्रोटेक्टेड हो चुकी है और ये password मांग रही है। इसमें वही password one two three four five डालने के बाद जैसे मैं इसको ओपन पे क्लिक करूँगा तो आप देख पाएंगे ये pdf खुल चुकी है, यानी कि जो पहले नॉर्मल pdf थी अब ये प्रोटेक्टेड pdf हो गई है और उसी password डाल करके खुल गई है। तो दोस्तों इसी तरीके से आप pdf file को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। और video पसंद आई है तो आप इसे लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much watching this video.